नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। देखिए आज हम देखेंगे TGT PGT BIOLOGY की BOOK LIST के बारे में कि, कि आपको टीजीटी और पीजीटी में कौन-कौन सी बुक्स पढ़नी चाहिए, उनके बारे में हम थोड़ा डिस्कस करेंगे। देखिए वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को अपने मित्र को शेयर कर दें। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए वीडियो को शुरू से लास्ट तक अवश्य देखें। देखिए जो पीजीटी और टीजीटी के लिए आपको कुछ पहली पहले बेसिक बुक्स पढ़नी है, जैसे एनसीईआरटी हो गई या आपकी रेफरेंस बुक हो गई। एनसीईआरटी आपको पढ़नी है अलेवन एंड ट्वेल्थ की, अलेवन और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी पढ़नी है। एनसीईआरटी हिंदी इंग्लिश दोनों में आती है, आप हिंदी मीडियम की तो हिंदी में ले लीजिए, ज़्यादा महंगी भी नहीं होती हैं, और इंग्लिश मीडियम के तो आपके पास होंगी ही। और साथ ही आप रेफरेंस बुक्स भी पढ़ सकते हैं, जैसे हिंदी मीडियम में चलती थी डॉक्टर रमेश गुप्ता की बुक्स, डॉक्टर रमेश गुप्ता की बुक्स चलती थी, वो आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। और सीबीएसई बोर्ड में जो भी चलती हों वो आप ले सकते हैं। और इसके बाद एनसीईआरटी के बाद में और रेफरेंस बुक्स, या फिर आप जैसे हिंदी मीडियम चित्रा की गाइडें भी आती थी, अगर जैसे रमेश गुप्ता की आपको बुक्स नहीं है जूलॉजी बॉटनी, तो आपके पास चित्रा की होंगी, चित्रा पढ़ सकते हो, साथ में एनसीईआरटी ले लेनी है। साथ में मैं ये बोल रहा हूँ, और रमेश गुप्ता की बहुत सारी मतलब मोटी बुक्स होती हैं वो काफ़ी, तो मतलब आपको एनसीईआरटी इससे कवर करना है। जो रमेश गुप्ता में वो इसमें मतलब अच्छे से दिया हुआ है एनसीईआरटी में, और एनसीईआरटी के जो क्वेश्चन होते हैं वो बहुत ही अच्छे होते हैं, तो आप इसके क्वेश्चन भी लगाइएगा जो पीछे ऑब्जेक्टिव दिए होते हैं, और ठीक है। तो अगली बुक्स आपको दिखाते हैं, ये आपको ले लेनी है एनसीईआरटी। अगली बुक्स है जो आपको देखिए प्राणी विज्ञान यानी कि जंतु विज्ञान की कोटपाल की बुक, कोटपाल की जो बुक्स आपको लेनी है, इससे क्या होगा, इसमें जो आपकी टीजी पीजीटी में जो जंतु विज्ञान में फर्स्ट यूनिट है प्रोटोजोआ, जिसमें अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना और सिलेंट्रेटा, पोरीफेरा वगैरह है, वो सारा का सारा आपका इससे कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसका शॉर्ट नोट बना लीजिए, जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है, कॉमन नेम हो गए उनके, कैसे टाइप का उसमें मतलब डाइजेशन होता है, लोकोमोशन कैसे होता है, सारा का सारा आप किस अंग से होता है, इसमें वो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो नोट डाउन कर लीजिए, उसको अंडरलाइन कीजिए, हाईलाइट कर लीजिएगा, इससे आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। अगली बुक है जो वो जंतु विज्ञान, सॉरी वनस्पति विज्ञान की है, टेक्स्ट बुक है, सिंह पांडे जैन की, ये भी बीएससी में चलती है, बीएससी फर्स्ट की ये बुक है। इससे में क्या होगा, जैसे वनस्पति शास्त्र की या वनस्पति विज्ञान की जो फर्स्ट यूनिट TGT PGT में है, उसमें आप वायरस है, अगली है आपकी bryophytes, virus, bacteria, algae, fungi और ब्रायोफाइट्स एंड टेरिडोफाइट्स, इस बुक से आपके कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है, इस बुक से आपके कंप्लीट हो जाएंगे, इसलिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है। तो ये बुक्स आपको बीएससी बारी परचेज कर लेना, और इसको बहुत ही मतलब आपको डीपली नहीं पढ़ना, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ने हैं, एक बार क्विकली इसको रिवाइज मतलब पढ़ना है और रिवाइज करना है, सही है। और शॉर्ट नोट्स बना लेने हैं। तो ये हो जाती हैं इस तरीके तीन बुक्स। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको Kumar Malik, sorry doctor R K Pillai और कुमार मलिक, जो बॉटनी की बुक आती है आगे, कुमार मलिक की, और जूलॉजी की डॉक्टर आर के पिल्लई की ऑब्जेक्टिव वाली, ये दोनों ले लेनी है। ये थोड़ी महंगी बुक्स हैं, लगभग मैं आपको बता दूँ एक हज़ार से बारह सौ तक की बुक होंगी ये आपको पड़ेंगी। तो आप इसको ले सकते हैं, बुक्स लें, महंगी मत समझें, क्योंकि इतने रुपए शायद आप दो तीन बार अगर एक मूवी देखने जाएंगे दोस्तों के साथ शायद उड़ा ही देते होंगे। तो इसलिए आप बुक्स ले लीजिए, ये बहुत फ़ायदेमंद होंगी आपके लिए और आपको सौ परसेंट सफलता दिलाएंगी, ठीक है। इसलिए आप एक एक करके ले लीजिएगा, थोड़े रुपए जमा करके ले लीजिएगा, ठीक है। तो आपके लिए जूलॉजी के लिए ले लेनी है, इससे प्रैक्टिस करनी है। इसमें लगभग पाँच छः सौ क्वेश्चन हर चैप्टर में, छः सौ से सात सौ सात सौ तक क्वेश्चन इसमें दिए हुए हैं, तो आप समझ सकते हैं कितनी अच्छी बुक्स होगी। ये मेडिकल के एंट्रेंस एग्जाम जैसे नीट हो गया, पीएमटी हो गया, या सीपीएमटी वगैरह में चलती है, उसी के इसमें क्वेश्चन है सारे, तो आपकी प्रैक्टिस से अच्छी हो जाएगी। इसी टाइप से है कुमार मलिक की बॉटनी आप ले सकते हैं, ये भी नीट पे नीट पीएमटी और सीपीएमटी, जैसे जी आर जी आर वाडा जी आर वाडला एंड सन्स प्रकाशन की ये बुक्स है, ठीक है। तो आप ये दोनों बुक्स ये वाली ले लीजिएगा। और अगली बुक्स है जो यूथ कंपटीशन की, जूलॉजी की। इसमें क्या है, लास्ट ईयर के जितने क्वेश्चन होते हैं, जितने हिंदी भाषी राज्य हैं उसके TGT PGT के बायोलॉजी के क्वेश्चन इसमें दिए हुए, जैसे के बी एस हो गया, एन बी एस हो गया, और आ, राजस्थान P C Jharkhand P C S हो गया, दिल्ली पी सी और डी एस एस भी हो गया, और TGT PGT हो गया। यहाँ पे जितने मतलब यहाँ पे पी सी एस के तो क्वेश्चन दिए होते हैं, ई पी पी सी एस के भी इसमें क्वेश्चन दिए होते हैं, जो मतलब प्री एग्जाम में आते हैं ऑब्जेक्टिव वो भी दिए होते हैं, अच्छे खासे क्वेश्चन होते हैं वो TGT PGT के लेवल के भी होते हैं उसमें क्वेश्चन, तो वो आप लगा सकते हैं। इसी प्रकार से ये है बॉटनी का सेम ही है, ये भी आप ले लें। लगभग इसमें दोनों में चार हज़ार आठ सौ इक्यासी ही क्वेश्चन दिए हुए हैं, इसमें भी सेम ही है, तो ये आप लगा सकते हैं। बहुत ही हेल्पफुल ये दोनों बुक्स होंगी आपके लिए। और अगला काम क्या करना है, जब आप ये चार पांच बुक्स लगा ले उसके बाद आपको ये वाली, ये छूनी नहीं है पहले, ये शिल्पी की मैं दिखा रहा हूँ, ये छूनी नहीं है बिल्कुल। ये जब ये वाली कर लें, जब पेपर के मतलब एक मंथ रह जाएगा उसके बाद ये छुएँ, लगभग इसमें दस पंद्रह प्रैक्टिस सेट हो, उसके बाद ये, ये हल करें आप, क्योंकि इसमें के क्वेश्चन तो आप पढ़ चुके होंगे ऑलरेडी, लेकिन क्वेश्चन तो वही घूम फिर के आते हैं, इसीलिए कटाप नहीं जाती है। लगभग एक सौ पंद्रह, एक सौ दस कटाप जाती है एक सौ पच्चीस से, क्योंकि क्वेश्चन वही आते हैं घूम फिर के। आप कुछ क्वेश्चन को याद कितना रख सकते हैं वो आपको देखना है, तो इससे आपको लगाना है, एक सॉल्विड पेपर है, इसमें प्रैक्टिस भी हो जाएगी आपकी।
और अगला है पीजीटी का, पीजीटी वाले ये भी ले लें, ठीक है। ये मत समझे कि जैसे मैं पीजीटी दे रहा हूँ तो मैं टीजीटी वाला नहीं लूँगा। टीजीटी के क्वेश्चन पीजीटी में आते हैं, पीजीटी वाले टीजीटी में भी आ जाते हैं, थोड़ा लेवल हाई करने या लो करने के लिए। तो आप दोनों ये ले लें और दोनों के क्वेश्चन लगाएं, ठीक है। तो इस इस प्रकार हमारी बुक लिस्ट कंप्लीट हो जाती है। अगला एक काम मैं बता बताता हूँ जो पीजीटी वालों के लिए ओनली। इतना जो मटेरियल जो पीछे वाला है जो मैंने अभी बताया, ये कंप्लीट मटेरियल है टीजीटी के लिए। अगर इतना आपने अच्छे से कर लिया और बार बार रिवाइज कर रहे हैं तो आपका काम हो जाएगा, सौ परसेंट हो जाएगा, अगर आप ईमानदारी के साथ तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। चलिए अगला काम, अगला बताता हूँ। अगर आप पीजीटी प्रवक्ता की तैयारी करें तो आपको थ्री इयर्स की जितनी भी बुक्स हैं बीएससी की, वो भी आपको पढ़नी होगी। क्यों पढ़नी होगी? क्योंकि बायोलॉजी सिलेबस है और उसमें बहुत ही डीपली पूछे जाता है, जाते हैं क्वेश्चन, तब आपको उसकी गहराई में जाना होगा, इसलिए आपको बीएससी की बुक्स भी पढ़नी होंगी जितनी भी हैं। और साथ ही साथ जो मैंने पीछे आपको बुक्स दिखाई हैं ये सारी की सारी आपको पढ़नी है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको ये सारी बुक्स पढ़ लेनी है। प्रवक्ता के लिए थोड़ा एक्स्ट्रा एफर्ट डालना होगा आपको, तो आप ये सारी बुक्स परचेज कर सकते हैं, मतलब एक साथ नहीं, धीरे धीरे आप कर लीजिएगा। कभी एक बुक्स ले ली एक महीने में या दो ले ली, फिर और आप एक साथ पढ़ेंगे भी नहीं, तो इसलिए आप एक एक बुक्स का को ख़रीद लें और पढ़ें अच्छे से और अपनी सफलता को सुनिश्चित करें। और आपको अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दें, अपने मित्रों को शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, आपका समय शुभ हो।